हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की लव Tarot रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अक्टूबर मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में अक्टूबर मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अक्टूबर मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की लव Tarot रीडिंग। चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि October 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है ट्रस्ट इश्यूज़। और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि कुछ ट्रस्ट इश्यूज़ या तो आपकी तरफ से या Partner की तरफ से इस Relationship में रह रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए बहुत ही छोटे मोटे इश्यूज़ हो सकते हैं जिसकी वजह से या तो आप अपने Partner पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं या Partner आप पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए बड़े इश्यूज़ रह सकते हैं, लेकिन जो भी ट्रस्ट इश्यूज़ हों, कहीं सरफेस लेवल के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है आपने कहीं पॉज लिया हुआ है या फिर आप कहीं पॉज लेना चाह रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जिस भी मकाम पे आप इस Relationship में हैं, जिस भी पॉइंट पे आप हैं, उस पॉइंट से आगे आपको नेक्स्ट क्या करना चाहिए, क्या आपका एक्शन होना चाहिए, क्या आपके इनिशिएटिव्स होने चाहिए, क्या डायरेक्शन आपको लेनी चाहिए। जैसे चीज़ें आप दोनों के बीच में चल रही हैं ऐसे ही आपको चलते रहने देना चाहिए, यानी कि ऐसे ही आपको आगे बढ़ते जाना चाहिए या फिर राइट टर्न ले लेना चाहिए, यू टर्न ले लेना चाहिए, लेफ्ट टर्न ले लेना चाहिए। तो आपको आखिर अब क्या करना चाहिए जिस भी, अगेन मैं कहूँगी, पॉइंट में ये Relationship है उससे। और कहीं देखिए यहाँ पे सिचुएशनशिप का कार्ड कह रहा है किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एक सिचुएशनशिप वाली एनर्जीज भी इस Relationship में रहते हुए दिख रही हैं और हो सकता है कि ये भी कहीं बॉदर कर रहा है और इसी की वजह से कहीं ट्रस्ट इश्यूज भी आप दोनों के बीच में हो रहे हैं। क्योंकि देखिए जब तक एक कमिटमेंट नहीं होती है, जब तक हमें बहुत क्लियरली सामने वाले की इंटेंशंस, फीलिंग्स नहीं पता होती हैं, तब तक कहीं मन में डाउट रहता है और ट्रस्ट इश्यूज तो फिर होंगे ही होंगे। जब हम पूरी तरीके से you know नहीं, अगेन कहूँगी, ट्रस्ट कर पा रहे हैं, मन में डाउट्स आ रहे हैं। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी द वर्ल्ड का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके नए सिरे से आप चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं या फिर कुछ एंडिंग बिगनिंग हो रही है। अब देखिए यहाँ पे फिर से सब लिब्राज और उनके Partner के लिए डिफर करेगा, क्योंकि यहाँ पे सिचुएशनशिप, ट्रस्ट इश्यूज के कार्ड्स हैं, तो हो सकता है लिब्राज आपको ऐसे लग रहा है कि भाई इन्हीं चीज़ों पे वर्क करना है, इन चीज़ों को एंड करना है और फ्रेश स्टार्ट Partner के साथ करनी है। और कुछ लिब्राज को ये भी लग सकता है कि भाई ये इश्यूज सॉल्व तो होंगे नहीं, तो इस Relationship को एंड करो और आगे बढ़ो और अपनी लाइफ को फ्रेश तरीके से शुरू करो। अब देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप लोगों के बीच में एंडिंग बिगनिंग हो रही है या किसी भी तरीके का ब्रेकअप हो रहा है, फिलहाल के लिए मेरे पास कोई ऐसा कार्ड भी नहीं है। बट येस, जब ये थॉट प्रोसेस भी मन में रह रहा होता है तब भी इस तरीके के कार्ड्स आ जाते हैं। And world is a positive card, यानी कि ये पॉजिटिव तरीके से एंडिंग बिगनिंग की बात करता है। तो फिर से मैं कहूँगी जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस रहेंगे, लेकिन किसी भी तरीके की एक एंडिंग बिगनिंग या तो चाह रहे हैं या फिर हो रही है, और ये एंडिंग किसी भी चीज़ को लेकर हो सकती है। फिर से कुछ के लिए हो सकता है ट्रस्ट इशू, सिचुएशनशिप जैसी एनर्जीज को एंड करके Partner के साथ फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं, या फिर Partner के साथ ही कहीं Relationship को एंड करके अपनी लाइफ में एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं। जो भी हो, कहीं फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है आप चीज़ों को लेट गो नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए अगर इस Relationship को एंड करके नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं तो Partner को Relationship को नहीं लेट गो कर पा रहे हैं, और अगर ट्रस्ट इश्यूज़ को एंड करके या सिचुएशनशिप में से रिलेटेड जो भी चीज़ें हो रही हैं उनको एंड करके एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं तो वो भी नहीं हो पा रही है, यानी कि ट्रस्ट इश्यूज नहीं रिजॉल्व हो पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको आपने बहुत टाइटली पकड़ कर बैठा हुआ है, Partner की कोई बात हो सकती है, कोई और भी चीज़ हो सकती है अगेन जिसको आप टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, लेट गो नहीं कर पा रहे हैं। और अब देखते हैं Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए मिड अक्टूबर तक यहाँ पर four of cups reverse and hermit reverse के कार्ड्स कहते हैं आपके Partner उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। हालांकि देखिए एंड अक्टूबर में भी उनकी कोई खास एक्शन इनिशिएटिव्स वाली एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं, बट मिड अक्टूबर तक तो आपको ऐसे लगेगा कि पता नहीं उनके मन में फीलिंग्स हैं नहीं हैं, और एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट तो बिल्कुल मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। और आप अगर मैसेज कॉल कर रहे हैं या आप किसी भी तरीके के एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं तो उनकी तरफ से बहुत एक यू नो एंथुजियास्टिक रिस्पॉन्स या फिर रिप्लाई नहीं मिलता हुआ दिख रहा है। कहीं जैसे ना एक मिसिंग सी फीलिंग है, बहुत एक बोर्डम मोनोटनस सी एनर्जीज वो महसूस कर रहे हैं इस Relationship को लेकर। और फिर से कहूँगी ओवरऑल के लिए अगर हम देखें ना, एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है, उतने मोटिवेटेड आपके लिए इस Relationship के लिए नहीं रहते हुए दिख रहे हैं और इनफैक्ट थोड़ा सा बैक स्टेप ले रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं, कहीं बहुत इंट्रोस्पेक्टिव वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए यूज़ का कार्ड कहता है उनको ऐसा लग सकता है कि शायद लिब्रास आपने उतनी उनकी वैल्यू नहीं करी। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ लिब्रास कि आप उनकी वैल्यू नहीं करते हैं, आप हो सकता है बहुत वैल्यू करते हो, लेकिन उनको नहीं ये चीज़ दिख रही है आपकी, वो इस चीज़ को नहीं देख पा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं you know ऐसा फील कर रहे हैं कि कहीं आप उनको यूज़ कर रहे हैं। अगेन ये तो बहुत एक हैवी वर्ड हो गया, बट ये ऐसे एक यूज्ड वाली फीलिंग उनको मन ही मन हो रही है। और यहाँ पे डेटिंग ऐप्स का कार्ड कहता है कि या तो लिटरली डेटिंग ऐप्स पे एक्टिव हैं या फिर डेटिंग ऐप्स पे एक्टिव होना चाहते हैं। अब देखिए हो सकता है कि वो बिल्कुल भी डेटिंग ऐप्स पे नहीं है, बट उनके मन में एक थॉट चल रहा है कि भाई और लोगों से भी कनेक्ट करो ना भाई, इस सिचुएशन में या इस तरीके से Relationship में नहीं रहना। कुछ के लिए लिटरली फिर से मैं कहूँगी वो डेटिंग ऐप्स पे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि वो इस Relationship के अलावा बाकी चीज़ों पे भी फोकस कर रहे हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि इस Relationship को उतना प्रायोरिटाइज नहीं कर रहे जितना वो करते थे या जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे डेटिंग ऐप्स के डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग सब लिब्राज और उनके Partner के लिए रहेंगे। एंड अक्टूबर के लिए falling in love and queen of swords reverse के कार्ड्स कहते हैं ऐसा नहीं है लिब्रास कि उनके मन में आपके लिए प्यार नहीं है, उनके मन में आपके लिए मोहब्बत नहीं है या फिर वो आपकी केयर नहीं करते हैं। इनफैक्ट बहुत लव है, बहुत केयर है, लेकिन कहीं सरफेस लेवल पे आपको ज़ाहिर नहीं होने दे रहे हैं। सरफेस लेवल पे आपको ऐसा लग सकता है कि भाई इनके मन में तो आपके लिए कोई इमोशंस ही नहीं है, फीलिंग्स ही नहीं है। बहुत एक स्ट्रेट फॉरवर्ड ब्लंट सा उनका कम्युनिकेशन रह सकता है, बातचीत रह सकती है और बहुत क्लैरिटी रखते हुए चीज़ों को डील कर रहे हैं। हो सकता है पीछे वो कंफ्यूज थे, अभी भी वो कंफ्यूज हैं और वो बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी इस Relationship से रिलेटेड, आपसे रिलेटेड लाना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए क्योंकि क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, कुछ लिब्रास के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल उनको इन्फ्लुएंस कर रही हैं, कोई फीमेल बहुत ज़्यादा you know again कहूँगी उनको इन्फ्लुएंस कर रही हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो कहीं उनकी एनर्जीज हैं, बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है टेम्परेंस रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि कहीं एक बैलेंस इस Relationship में नहीं रह रहा है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक या तो कोई चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं या फिर ज़रूरत से कम कर रहे हैं, और इसीलिए एक रेस्टलेसनेस रहती हुई दिख रही है। हालांकि आप लोगों की बहुत कोशिश है कि एक बैलेंस मेंटेन करें। ये होता है ना कभी-कभी कि हम या तो Relationship को ही बहुत प्रायोरिटाइज़ कर रहे होते हैं, कभी-कभी हम Relationship को इतना नहीं प्रायोरिटाइज़ कर रहे होते हैं, बाकी चीज़ों को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटाइज़ कर रहे होते हैं। तो एक हेल्दी चीज़ होती है कि बैलेंस मेंटेन करें, ना तो कोई चीज़ कम करें ना कोई चीज़ बहुत ज़्यादा करें। तो इसकी कोशिश रह रही है लेकिन कहीं you know मुझे नहीं लग रहा कि उस तरीके से बैलेंस मेंटेन कर पा रहे हैं। डीपर लेवल के लिए ट्रॉमा बॉन्डिंग का कार्ड कहता है बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्ट आप दोनों के बीच में है, बहुत ज़बरदस्त आप दोनों की बॉन्डिंग है, लेकिन साथ ही साथ कुछ नेगेटिव एक्सपीरियंसेस हैं वो कहीं you know October starting में सरफेस हो सकते हैं। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज भी यहाँ पे uncertain and three of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि फ्यूचर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाहते हैं, फ्यूचर गोल्स बनाना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाना चाहते हैं, लेकिन नहीं बना पा रहे क्योंकि यहाँ पर अनसर्टन का कार्ड कहता है श्योर नहीं है कुछ चीज़ों को लेकर। अब देखिए ये भी सब लिब्रास और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। अगर आप मैरिज चाह रहे हैं तो उस सिनेरियो में या तो आप लिब्रास या Partner श्योर नहीं है, एक अनसर्टेनिटी किसी भी लेवल पे रहती हुई दिख रही है। सिंपली अगर मिलना चाह रहे हैं तो मिलने के लिए भी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं या आप दोनों की एनर्जीज ऐसी हैं जहाँ पे एक सर्टेनिटी नहीं है, तो फिर से मैं कहूँगी एक अनसर्टेनिटी वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड इसी वजह से या कोई और भी रीज़न हो सकता है, फ्यूचर प्लानिंग करना चाहते हैं नहीं कर पा रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाना चाहते हैं नहीं बना पा रहे हैं। और यहाँ पे ten of pentacles and hangout के कार्ड्स भी इसी चीज़ को कंफर्म करते हैं। इनफैक्ट ये कार्ड्स दो तीन चीज़ें कहते हैं। सबसे पहली चीज़, हो सकता है by the end of October Libras आप लोग लॉन्ग टर्म प्लानिंग पे फोकस करें, आप लोग कैसे you know एक दूसरे के साथ हमेशा रह सकते हैं उसके ऊपर फोकस करें, यानी कि मैरिज, इंगेजमेंट, इसके बारे में सोच रहे हैं, इससे रिलेटेड बातचीत कर रहे हैं। और हो सकता है कि आपके पेरेंट्स की भी इन्वॉल्वमेंट, यानी कि लिब्राज आपके या आपके Partner के पेरेंट्स की भी इन्वॉल्वमेंट किसी भी लेवल पे इसी चीज़ को लेकर रह रही है। कुछ लिब्राज के लिए भी हो सकता है आपके या उनके पेरेंट्स की इंटरफेरेंस रह रही है इन अ नेगेटिव सेंस। और तीसरा तो मैंने आपको बता ही दिया, आप दोनों ही फैमिली शुरू करना चाह रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म एक दूसरे का साथ चाह रहे हैं, उसी से रिलेटेड कहीं फैमिली से Partner को इंट्रोड्यूस कराना चाह रहे हैं या फिर Partner आपको अपनी फैमिली से इंट्रोड्यूस कराना चाह रहे हैं। देखिए जो भी मेरे माइंड में आ रहा है मैं कह रही हूँ इसी से रिलेटेड चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। ये जनरल रीडिंग है, पॉसिबल नहीं है कि मैं बहुत एग्जैक्टली आपको बताऊं, बट येस इसी से रिलेटेड चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। और हैंगआउट का कार्ड कह रहा है इसी से रिलेटेड डिस्कशंस हो रहे हैं, आप दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, मिल रहे हैं। इनफैक्ट एक दूसरे के अलावा और लोगों से भी कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। कुछ लिब्राज और उनके Partner के लिए ये भी हो सकता है कि एक दूसरे के अलावा अपनी अपनी फैमिलीज़ को भी प्रायोरिटाइज कर रहे हैं, अपनी अपनी फैमिलीज़ के साथ हैंग आउट कर रहे हैं, क्योंकि देखिए टेन ऑफ पेंटिकल्स के नीचे हैंग आउट का कार्ड है, तो ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि एंड अक्टूबर में लिब्राज या तो आप अपनी फैमिली के साथ कहीं हैंग आउट कर रहे हैं, कहीं घूमने जा रहे हैं, ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा प्रायोरिटाइज कर रहे हैं, ज़्यादा उनके साथ इंटरेक्शंस कर रहे हैं, Partner के ऊपर इतना फोकस नहीं कर रहे हैं।
और कुछ लिब्रास के Partner की ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए October 2024 की लव Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।